अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएँगे गोभी आलू मटर की ग्रेवी। इसको आप रोटी, चपाती या पूरी के साथ भी खा सकते हो। इस वीडियो को पूरा देखिए, अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए इसे फटाफट बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने एक भगोने में पानी डालकर उबलने के लिए रखा हुआ है। अब ये पानी अच्छी तरीके से उबल रहा है। इसके अंदर मैं यहाँ पे गोभी डाल रही हूँ, कटी हुई। डालकर दो मिनट के लिए इसको हम ब्लांच कर लेंगे। और साथ में एक टीस्पून नमक डालकर गोभी को ब्लांच कर लेंगे। देखिए, अब दो मिनट हो चुके हैं। हमारी गोभी अच्छे से ब्लांच हो चुकी है। अब इसको हम एक ठंडे पानी के बाउल में निकाल लेंगे। अब इसी उबलते पानी में मैं यहाँ पे दो आलू को काट के रखा हुआ है टुकड़ों में, इसमें डाल देंगे। डालकर इसको भी पाँच मिनट के लिए ब्लांच कर लेंगे। अब पाँच मिनट हो चुके हैं, हमारे आलू भी अच्छे से ब्लांच हो चुके हैं। इसको भी हम ठंडे पानी के बाउल में निकाल लेंगे। अब मैं यहाँ पे पाँच टमाटर ले रही हूँ, पके हुए लाल टमाटर और तीन मीडियम साइज़ की प्याज। अब इन दोनों को रफली चॉप कर लेंगे। देखिए, मैंने टमाटर और प्याज को रफली चॉप कर लिया है। अब गैस पे एक पैन रख लेंगे। इसके अंदर मैं यहाँ पे दो टेबलस्पून तेल डाल रही हूँ। अब तेल गरम हो चुका है। मैं यहाँ पे छोटे तीन दालचीनी के टुकड़े ले रही हूँ, पाँच लौंग और पाँच हरी इलायची, इन तीनों को इसमें डाल देंगे। और यहाँ पे एक तेज़पत्ता, इसको हम तोड़ के डालेंगे।
अब मैं यहाँ पे एक इंच अदरक का टुकड़ा लेकर मैंने इसको चॉप कर लिया है और एक लहसुन को इसको भी मैंने छील लिया है। इन दोनों को भी इसके अंदर डाल देंगे। डालकर थोड़ा भून लेंगे। अब इसमें कटी हुई प्याज डाल रही हूँ। और एक चुटकी नमक डालकर प्याज को अच्छे से भून लेंगे। देखिए अब हमारी प्याज अच्छे तरीके से भुन चुकी है। इसके अंदर कटे हुए टमाटर डाल रही हूँ। और थोड़ा नमक टमाटर गलने के लिए डालकर अच्छे तरह से टमाटर सॉफ्ट होने तक भून लेंगे। देखिए अब टमाटर भी अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं, तेल भी ऊपर आ चुका है। अब गैस ऑफ करके मसाले को पूरी तरह से ठंडा करके इन सब का पेस्ट बना लेंगे। देखिए अब ये प्याज टमाटर का मसाला अच्छे तरह से ठंडा हो चुका है। इसको हम एक मिक्सी जार में डाल देंगे। अब इसका हम फाइन पेस्ट बना लेंगे। देखिए अब हमारा प्याज टमाटर का फाइन पेस्ट बन चुका है। इसको हम थोड़ी देर साइड में रख देंगे। अब एक छोटा सा मिक्सी का जार लेंगे। अब मैं यहाँ पे 15 से 18 काजू ले रही हूँ। इसको मैंने पानी में भिगो कर रखा था। इसको हम मिक्सी जार में डाल देंगे। और दो टेबलस्पून खरबूजे के बीज यानी कि मेलन सीड्स, इसको भी मैंने पानी में भिगो कर रखा था, इसको भी डाल देंगे मिक्सी जार में।
अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डालकर इसका फाइन पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए, काजू और खरबूजे के बीज का फाइन पेस्ट बन चुका है। इसको भी हम थोड़ी देर साइड में रख देंगे। अब मैं यहाँ पे एक छोटा सा कप ले लेती हूँ। इसके अंदर दो टीस्पून लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ। दो टीस्पून धनिया पाउडर, एक टीस्पून ज़ीरा पाउडर, एक टीस्पून गरम मसाला और हाफ़ टीस्पून हल्दी। अब इस मसाले में थोड़ा सा पानी डालकर इसको घोल लेंगे। ये देखिए, सूखे मसाले का पेस्ट भी बन चुका है। देखिए, हमारे तीनों पेस्ट बनकर तैयार हो चुके हैं। अब गैस पे एक पैन रख लेंगे। इसके अंदर मैं यहाँ पे तीन टेबलस्पून तेल डाल रही हूँ। अब हमारा तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। पैन में सबसे पहले सूखे मसाले का पेस्ट डाल रही हूँ। डालकर अच्छी तरीके से भून लेंगे। देखिए, हमारे मसाले अच्छे तरीके से भून चुके हैं। तेल भी ऊपर आ चुका है। अब इसमें प्याज टमाटर का पेस्ट डालेंगे। डालकर इसको भी अच्छे तरीके से भून लेंगे तेल ऊपर आने तक। देखिए, अब मसाला उछलना शुरू हो चुका है। मैं इसी जार में थोड़ा सा पानी डाल देती हूँ, आधा कप जितना। डालकर अच्छे से हिलाकर पैन में डाल देंगे। डालकर अच्छे तरीके से मसाले को पका लेंगे कच्ची स्मेल जाने तक।
देखिए हमारी ग्रेवी अब अच्छी तरीके से पक रही है और इसकी कच्ची स्मेल भी जा चुकी है। अब इसके अंदर मैं यहाँ पे उबले हुए आलू डाल देती हूँ। उबली हुई गोभी। और एक कप फ्रोज़न ग्रीन पीस डाल रही हूँ। डालकर अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब ये अच्छे तरीके से मिक्स हो चुके हैं। अब इसमें काजू और खरबूजे के बीज का पेस्ट डाल देंगे। और नमक टेस्ट के हिसाब से। और थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल रही हूँ। डालकर अच्छी तरह से मिक्स करके एक से दो मिनट तक पका लेंगे। अब दो मिनट हो चुके हैं। हमारी गोभी आलू मटर की ग्रेवी अच्छे से पक चुकी है। गैस ऑफ़ करके इसको हम डिश आउट कर लेंगे। देखिए, मैंने गोभी आलू मटर की ग्रेवी को डिश आउट कर लिया है। अब इसके ऊपर थोड़ा सा हरा धनिया से गार्निश कर देंगे और थोड़ा सा काजू पेस्ट। और थोड़ी सी कसूरी मेथी से सजा लेंगे।
देखिए फ्रेंड्स, हमारी गोभी आलू मटर की ग्रेवी बनकर तैयार हो चुकी है। इसको रोटी, चपाती या पूरी के साथ भी खा सकते हो। फ्रेंड्स, आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। अल्लाह हाफिज़।